Hello friends, welcome to Always Rise. तो देखिए, हम Test series कर रहे थे <clears throat> और आज संडे है तो Test series में हमारा ये टेस्ट नंबर 3 है। पहले ही हमने सिलेबस बताया था कि इसमें हम Geomorphology का टेस्ट लेंगे। इस बार हमने नंबर ऑफ क्वेश्चंस थोड़े बढ़ा दिए हैं। जैसे कि कुछ लोग बोल रहे थे कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस 50 कर दीजिए, बट 50 में थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए हम धीरे धीरे करके बढ़ा रहे हैं। तो इसमें हम 35 क्वेश्चंस लेंगे और हर क्वेश्चन के लिए अलग अलग टाइमिंग है, मतलब 15 to 25 seconds होगा, क्योंकि कुछ क्वेश्चन जो है वो छोटे होते हैं, वन लाइनर्स होते हैं, उसको जल्दी कर सकते हैं, बट कुछ क्वेश्चंस जो कि मैच the following है उसमें थोड़ा टाइम लगता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। First question, the two cycle theory of the origin of limestone caverns was proposed by. इसका क्या मतलब है कि लाइमस्टोन केव्स की जो थियोरी थी, हमने कुछ पढ़ाई है, जब लाइमस्टोन का landforms बताया था तो हमने कई theories पढ़ाई थी, उसमें एक ये टू साइकिल थियोरी भी थी। ये बताना है आपको कि ये किसने प्रोपाउंड किया था। चलिए आंसर दीजिए जल्दी से। इसका आंसर होगा ए, ये डेविस ने दिया था टू साइकिल थियोरी। एक बार आप बाकी सारे का भी theories देख लीजिए, वो हमने पढ़ाया है, लाइमस्टोन का वीडियो आप देख लीजिएगा, मतलब कि जो आपने ग्राउंड वाटर karst टोपोग्राफी के बारे में पढ़ा है उसके बारे में देख लीजिए। और मुझे ये भी बताइए कि बाकी लोगों ने कौन कौन सी theories दी थी, मतलब स्विनिंटन ने क्या दिया था, गार्डनर ने क्या दिया था, मैलेट ने क्या दिया था। चैट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं या फिर आप कमेंट भी कर सकते हैं। ठीक, चलिए हम तब तक नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मैचिंग है, ये स्कॉलर्स हैं और इनकी theories है, आप इसको मैच करना है। ठीक है, ये क्वेश्चन हमने शायद पहले भी करवाया है, बट because ये आपके रिवीजन के लिए ही है तो इसलिए आप इसको जल्दी से अटेम्प्ट कीजिए। अगर आपको एक दो ऑप्शंस भी आते होंगे तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा और इसका आंसर होगा ए। देखिए, हैरी हेस ने दिया था सी फ्लोर स्प्रेडिंग। जब हमने प्लेट टेक्टोनिक्स और कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट पढ़ा था तब हमने ये बताया था कि सी फ्लोर स्प्रेडिंग कैसे होता है और किसने दिया था। ठीक है, हॉल एंड दाना, ये आइसोस्टेसी का था कॉन्सेप्ट, मतलब जियो सिंक्लाइन से रिलेटेड है, बट अभी तक हमने इसको कवर नहीं किया है, बट स्टिल आपको पता होना चाहिए। जेफरीज का था थर्मल कॉन्ट्रैक्शन थियरी और हटन का था यूनिफॉर्मिटेरियनिज्म। देखिए, ये कहीं ना कहीं किसी ना किसी फॉर्मेट में ये हटन वाली थ्योरी पढ़ी जाती है। ठीक है, यूनिफॉर्मिटेरियनिज्म ये क्या होती है, ये एक्चुअली ये ऐसा है कि Present is the key to past, मतलब कि जो आज है वो फिर से वही एक साइकिल के तौर पे हमारा landforms बनता रहता है जो, ठीक है। तो यही होता है यूनिफॉर्म, और यही हमेशा यूनिफॉर्मिटी बनी रहेगी, यही इसका कॉन्सेप्ट है। ये दिया था जेम्स हाटन ने, ठीक है। चलिए next question, question number 3। The premise that present day process have been operating throughout geological time is the principle of. Answer बताइए। वैसे ये क्वेश्चन थोड़ा इजी हो गया because इसको हमने डिस्कस कर लिया। यस, इसका आंसर बी होगा, यूनिफॉर्मिटेरियनिज्म, वही जो अभी बताया हमने पीछे, साइकिल है और ये हमेशा एक जियोलॉजिकल टाइम में चलते रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको आपको सीक्वेंस में लगाना है, fluvial इरोजन की वजह से जो landforms बनते हैं। क्वेश्चन पढ़ देते हैं हम एक बार। Which one of the following is the correct sequence of landforms developed under fluvial erosion. पहले तो वो fluvial होने चाहिए, फिर उसके बाद इरोजन होने चाहिए। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जब रिवर्स स्टार्ट करती हैं, मतलब अगर जैसे कि एक ये वैली है और यहाँ से जब रिवर अगर स्टार्ट करेगी इरोजन करना, तो यहाँ से यहाँ तक, या आप कह सकते हैं कि रिवर का लॉन्ग प्रोफाइल आपको पूरा बताना है कि कहाँ से क्या बनाती है, पहले कौन से स्टेज में क्या बनेगा, फिर मिडिल स्टेज में, फिर ओल्ड स्टेज में, इस तरीके से आपको इसको सीक्वेंस में करना है। चलिए जल्दी से आंसर बताइए इसका। जब हमने fluvial landforms पढ़े हैं या फिर साइकिल पढ़ा है, तब हमने इसको भी कवर किया है कि कैसे रिवर्स जब चलती हैं तो क्या क्या बनाते हुए चलती हैं, वो यूथ स्टेज में क्या बनाती हैं, मैच्योर में क्या बनाती हैं, ओल्ड स्टेज में क्या बनाते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, जॉर्ज फ्लड plains, फिर पेडिमेंट प्लेन, फिर उसके बाद डेल्टा। डेल्टा सबसे लास्ट में बनता है। जॉर्ज जो है वो वी शेप वैलीज होती हैं जहाँ पे रिवर्स का बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है, इस वजह से वो जॉर्जेस बनाते हुए चलती हैं, ठीक है। Next question number 5, which one of the following is not considered to be characteristic feature of youthful stage of an ideal normal cycle of erosion? देखिए यहाँ पे भी वही है कि यूथफुल साइकिल, यूथफुल स्टेज में बताना है कि कौन से इसमें से आपका सही है आंसर, मतलब यूथफुल स्टेज में कौन सी नहीं बनती है, ठीक है।
देखिए यूथफुल स्टेज में पॉट होल्स बनते हैं, गॉर्जेस बनते हैं, रिवर कैप्चर भी हो जाता है, लेकिन जो आगे जो है ना मेच्योर स्टेज में लेवीज बनते हैं। मतलब यूथफुल स्टेज में मेनली इरोजन होता है और मेच्योर स्टेज में और उसके बाद में ज़्यादातर डिपोजिशन होता है। तो लेवी जो होते हैं ना वो डिपोजिशन वाला फॉर्मेट है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखिए ये मैचिंग है, ये आपके landforms हैं और वो किस एजेंट से बनते हैं वो आपसे पूछा गया है। इसको मैच कीजिए जल्दी से। वैसे तो ये सारा कुछ हमने कभी ना कभी कवर किया है, बट रिवीजन बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज आप सब भूल जाएंगे। चलिए इसका आंसर हम लोग करते हैं। मोनाड नॉक्स का होगा, देखिए रिवर्स, ये हमने पढ़ा है। देखो मोनाड नॉक्स जो होते हैं ना वो पेडिमेंट्स को ही हम मोनाड नॉक्स बोलते हैं, ठीक है। ये आपका रिवर्स के थ्रू बनता है। ब्लाइंड वैली होता है आपका ग्राउंड वाटर, ठीक है। ग्राउंड वाटर में हमने पढ़ा था इरोजन जो ब्लाइंड वैलीज बन जाती है। फिर ड्रमलिन्स हमारी glacial की वजह से बनती है, एंड then dry canter ये आपकी विंड्स की वजह से बनती है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? आंसर हो जाएगा 6th का डी, ठीक। Next question, question number 7, sand dunes form as long ridges oriented at right angles to the wind direction are called. अब जैसे कि विंड जो चल रही हैं उनके अगर राइट एंगल में अगर सैंड ड्यून्स बनते हैं तो उनको हम क्या कहते हैं? आंसर बताइए। लीनियर, बार्चन्स, ट्रैवर्स और स्टार ड्यून्स। यस, इसका आंसर होगा सी, ट्रैवर्स ड्यून। मतलब कि अगर विंड ऐसे चल रही है तो ड्यून्स कैसे बनेंगे? ऐसे, ठीक है। तो ये इसका राइट एंगल होता है, इस वजह से इस तरीके से। एक्चुअली ये तो एक मतलब कि लीनियर ही होता है, बट इसको ट्रैवर्स ड्यून बोलते हैं because ये राइट एंगल पे बनाते हैं, ठीक। Next question, who stated the slope profile are convex, plane और कॉनकेव? मतलब तीनों ये किस में होता है? ये क्वेश्चन को हमने पहले भी करवाया है। चलिए आंसर दीजिए जल्दी से।
इसका आंसर हो जाएगा पेंक। पेंक ने ये कॉन्सेप्ट दिए थे, कॉन्वेक्स, प्लेन, कॉनकेव। कैसे पहले कॉन्वेक्स होती है प्रोफाइल, फिर प्लेन होती है, फिर कॉनकेव होती है। ये हमने बहुत मतलब आपको ये पेंक की थियोरी जब पढ़ाई है तब पढ़ाया है, आप उसको एक बार ज़रूर देख लीजिए अगर जिसको नहीं समझ में आया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9, यहाँ पे असर्शन रीजन है, इसको जरा ध्यान से कीजिए क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आते ही आते हैं। असर्शन बोला है Hawaii island is a site of volcanic eruption. Reason दिया है convergent plate margins are site of volcanic eruption. तो आंसर क्या होगा? Both are correct, R is correct explanation of A, और both are correct but R is not correct explanation of A, is A is correct but R is false, A is false but R is correct. जल्दी से आंसर दीजिए इसका। वैसे जिसने भी प्लेट टेक्टोनिक्स पढ़ा होगा उसको ये क्वेश्चन का आंसर इजीली आता होगा। जैसे इसका आंसर ए होगा because हवाई आइलैंड जो है वो कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्रीज के पास में है, और कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्रीज के पास में जितने भी आपके आइलैंड, जितने भी आर्चिपेलागोज हैं वहाँ पर वोल्केनिक इरप्शंस आते ही रहते हैं, ठीक है। चलिए next question, question number 10। All those process which tends to bring the surface of lithosphere to a common level are collectively known as. Common level का मतलब है कि जो हमारे मतलब कि उसको एक लेवल पे ले आना, ठीक, उसको हम क्या बोलते हैं, कौन से प्रोसेस से वो होता है? ग्रेडेशन, डिग्रेडेशन, एग्रेडेशन और मास बस्टिंग। यस, इसका आंसर होगा ग्रेडेशन। क्यों ग्रेडेशन होगा, डिग्रेडेशन क्यों नहीं होगा? क्योंकि देखिए एक यहाँ पे बोला है कॉमन लेवल तक लाना, कॉमन लेवल तक लाना मतलब जो चीज़ें ऊपर हैं उसको इरोड करके नीचे लाना और जो चीज़ें नीचे हैं उसको अपलिफ्ट करके ऊपर लाना। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये डिग्रेडेशन हो रहा है, ये एग्रेडेशन हो रहा है, और इन दोनों प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, ग्रेडेशन। ठीक है, तो इसलिए इसका आंसर ग्रेडेशन होगा, डिग्रेडेशन नहीं होगा। ठीक है, चलिए next question. Theory of plate tectonic does not help to explain the origin and location of which one of the following. मतलब प्लेट टेक्टोनिक्स से हमने पढ़ा था कि बहुत सारे landforms बनते हैं, तो ये इनमें से कौन सी ऐसी चीजें हैं जो प्लेट टेक्टोनिक्स के से रिलेटेड बिल्कुल भी नहीं है?
इसका आंसर होगा सी, बिल्कुल सही है, सी आंसर होगा। क्यों? देखिए अर्थक्वेक्स तो आता ही है, प्लेट टेक्टोनिक्स जहाँ पे भी प्लेट बाउंड्रीज है वहाँ पे अर्थक्वेक आएंगे ही, और जहाँ पे भी कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्रीज है वहाँ पे फोल्ड माउंटेन्स आपके बने हुए हैं, ठीक है, तो इसलिए ये भी होगा, ये भी होगा। मेजर सी फ्लोर फीचर्स हमने पढ़ा है कि जो मिड ओशनिक रिजेस बने हुए हैं, जो आपके वोल्केनिक आइलैंड्स हैं, वो ज़्यादातर सी के फीचर्स हैं और वो रिलेटेड हैं प्लेट टेक्टोनिक्स से, तो इसलिए ये तीनों हो जाएंगे। और ओशन करंट का कोई भी प्लेट टेक्टोनिक्स से रिलेशन नहीं है, ठीक है, तो ये क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ओशन करेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए इसी टाइप से क्वेश्चन आते हैं तो इसलिए आप थोड़ा सा ध्यान से पढ़िए। Ria is an example of A emerge upland shore, submerge upland shore, neutral shore और कंपाउंड शोर। रिया हमने पढ़ाया है जब आपको हमने शोर्स पढ़ाए थे कि रिया और फ्लोर्स दो टाइप के शोर्स होते हैं, कोस्ट लाइंस होती हैं, कोस्टल landforms में बताया है विद एग्जाम्पल, तो ये आपको आना चाहिए। इसका आंसर होगा बी, सबमर्ज अपलैंड शोर्स, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 13, which of the following groups all landforms are made by winds। देखिए यहाँ पे लैंड, हमने ये पहले भी बताया है कि landforms आपका Geomorphology का कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है, क्योंकि इससे 2 3 4 क्वेश्चन हमेशा ही होते हैं, इसलिए आपको landforms तो बहुत अच्छे से पढ़ लेना है कि अब किस तरीके से landforms को पढ़ना है। सबसे पहले इरोजनल सबसे पहले कौन कौन से एजेंट से बनते हैं, जैसे कि fluvial, karst, glacier, peri glacier, इन सब के अलग अलग वो बना लेने हैं आपको। हमने उसको दिया हुआ है, आप उसको देख लीजिएगा। फिर उसके बाद उसमें से कौन सा इरोजनल है, कौन सा डिपोजिशनल है, ऐसे करके ही पूछा जाता है। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है कि landforms जो है वो विंड से कौन से बनते हैं, ठीक है। तो चलिए जल्दी से इसका आंसर बताइए और बाकी भी बताइएगा कि कौन से landforms किससे बनते हैं। तो हम यहाँ पे ये सारे ही डिस्कस कर लेंगे एक बार। देखिए इसका आंसर होगा सी, विंड से ये सारे बनते हैं, डेमोसाइल, मशरूम रॉक और यार्डंग्स। लेकिन हम सारे को एक बार देख लेते हैं। एस्कर्स किससे बनते हैं? एस्कर्स बनते हैं हमारे fluvial glacial से, ठीक है। मतलब ये glacial आएगा तो glacial लिखना है, मेनली ये glacial एंड fluvial दोनों से बनते हैं, दोनों का मिक्सचर होता है। यार्डंग्स हमने पढ़ लिया, यहाँ पे विंड से बनते हैं। लोएस आपके कैसे बनते हैं? ये एक प्लेन होता है, ये आपके विंड से ही बनते हैं, ठीक है। लोएस एक मतलब कि एक तरीके से विंड जो है वो बहुत स्मॉल पार्टिकल्स को दूसरी जगह उड़ा करके ले जाती हैं और वहाँ पे वो डिपॉजिट हो जाते हैं, वो लोएस्ट प्लेन बना लेते हैं, ठीक। ये विंड से बनते हैं। फिर लोएस हो गया आपका, विंड से बनते हैं। सैंड ड्यून्स आपका विंड से ही बनते हैं। लेपीज आपके, लेपीज किससे बनते हैं? लेपीज आपके ग्राउंड वाटर से बनते हैं, that is karst topography, ठीक। फिर बार्चन्स आपके डिपोजिशनल landforms हैं, आपके विंड्स के से बनते हैं। डेमोसाइल हमने पढ़ा विंड से बनते हैं। टोम्बोलो किससे बनते हैं? टोम्बोलो बनते हैं आपके कोस्टल landforms, ठीक है, मतलब वेव्स के थ्रू बनते हैं। तो ये हो गया आपका कि सारे landforms कौन कौन से किससे बनते हैं। इसी तरीके से आपको एग्जाम्पल सबके ध्यान रखने हैं। चलिए next question, question number 14, the statement present is a key to past is related to. वैसे ये क्वेश्चन कई बार हो गया, इसको आंसर सभी लोग सही दीजिएगा। इसका आंसर बी होगा, यूनिफॉर्मिटेरियनिज्म, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। Flat top submarine mountains are called. देखिए ये भी एक कोस्टल landforms है, इसको भी हमने कोस्टल landforms में पढ़ाया है। वैसे तो हमने जब आपको ओशन का रिलीफ फीचर पढ़ाया था तब भी बताया था, बट ये हमने मेनली कोस्टल landforms में पढ़ाया था। चलिए जल्दी से आंसर दीजिए इसका। यस, इसका आंसर होगा सी, गोयोट्स। देखिए क्या होता है कि कोस्टल एरियाज में या सी के कोस्ट के पास में क्या होता है, अगर यहाँ पर ये हो गया कि अगर ये सी के बीच में से ऐसे करके कोई landforms बना है, ठीक है, तो ये होता है आपका सी माउंट्स, मतलब एक छोटा सा हिल टाइप में बन गया। लेकिन अगर यहीं पर ये हो जाए कि ये वाला ऐसे इसका पूरा ये पोर्शन खत्म हो जाए और फिर ये ऐसे फ्लैट टॉप्ड हो जाए, मतलब एक तरीके से आप कह सकते हैं ये इसका क्या हुआ, ये इरोजन होकर के ये फ्लैट टॉप हो गया, तब इसको हम गियोट्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका, इसका आंसर हो जाएगा C, that is guyots. Next question, question number 16, head wall is associated with. ये भी हमने पढ़ा है landforms में ही। हेड वॉल किससे एसोसिएटेड है, आंसर दीजिए जल्दी से। यस, इसका आंसर होगा सर्क। हेड वॉल कैसे सर्क में कैसे फॉर्म बनता है, जैसे कि हमने बताया था ऐसे करके ऐसे बनती है, ये सर्क होता है ऐसे, तो ये होता है आपका हेड वॉल, ठीक है। और इसको ही हम नूनाटक भी बोलते हैं, मतलब सर्क को ही हम नूनाटक भी बोलते हैं। टर्न होता है ये वाला एरिया, जो ये है ना, ये अंदर वाला पोर्शन जो, इसको हम कहते हैं टार्न, और जब यहाँ पे पानी फिल हो जाता है तो हम इसको कहते हैं टार्न लेक, ठीक। और यू शेप वैली जो है वो तो आपके glacial इरोजन की वजह से बनते हैं, ठीक है। तो ये आपकी glacial landforms है। बाकी ये तीनों मतलब है तो वैसे सारे ही glacial landforms, लेकिन ये आपका वैलीज है, ठीक है। चलिए next, level of compensation concept was proposed by, ये एक्चुअली हमने कवर नहीं किया है किसी भी वीडियो में, ये आइसोस्टेसी का पार्ट है। ये आइसोस्टेसी में कई कॉन्सेप्ट दिए थे, यही आपको बताना है यहाँ पे लेवल ऑफ कॉम्पनसेशन किसने दिया था। साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि बाकी लोगों ने कौन से कॉन्सेप्ट्स दिए थे। यस, इसका आंसर होगा सी, हैफोर्ड बोवी ने दिया था लेवल ऑफ कॉम्पनसेशन, ठीक है। अब देखिए प्रैट ने दिया था लाइन ऑफ कॉम्पनसेशन, ठीक है, लाइन ऑफ कॉम्पनसेशन। चलिए ध्यान रखिएगा इसको, लाइन ऑफ कॉम्पनसेशन। एरी ने दिया था आपका कॉन्सेप्ट सेम डेंसिटी वाला या फिर लॉ ऑफ फ्लोटेशन वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है। नेक्स्ट हैफोर्ड एंड बेवी ने दिया था लेवल ऑफ कॉम्पनसेशन। फिर उसके बाद जोली ने दिया था जोन ऑफ कॉम्पनसेशन लेवल, ठीक है। चलिए हम इसको देख लेते हैं एक बार, आपको ध्यान रहेगा। इसका एक हमने मटेरियल दे दिया है because हमने इसको कवर नहीं किया है, बट आपको पता होना चाहिए, इसलिए देखिए ये आप ध्यान रखिएगा कि प्रैट ने क्या दिया था लाइन ऑफ कॉम्पनसेशन, एरी ने क्या दिया था लॉ ऑफ फ्लोटेशन, मतलब कि यहाँ पे सेम डेंसिटी है और जितने ही ज़्यादा, मतलब जिसका जितने ज़्यादा हाइट होगा उसका उतना ज़्यादा रूट होगा, ठीक है, इसका मतलब ये होता है। यहाँ पे इन्होंने बोला था कि एक लाइन ऑफ कॉम्पनसेशन है और जिसकी जितनी ज़्यादा हाइट होगी उसकी उतनी कम डेंसिटी होगी, मतलब यहाँ पे डेंसिटी और हाइट में इन्वर्स रिलेशनशिप है। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पे इन्होंने ये बोला है कि सेम डेंसिटी है और जिसकी ज़्यादा हाइट होगी उसका ज़्यादा रूट होगा और जिसकी कम हाइट होगी उसका कम रूट होगा, यानी कि लॉ ऑफ फ्लोटेशन। जैसा कि हम देखते हैं कि अगर कोई भी चीज़ को जैसे आइसबर्ग ही है, अगर वो उसको हम देखेंगे तो जितना ऊपर दिखता है उसका बहुत ज़्यादा पोर्शन नीचे वो फ्लोट हो रहा होता है, ठीक है। फिर हैफोर्ड एंड बोवी ने ये लेवल ऑफ कॉम्पनसेशन दिया था कि लाइन नहीं होता है कोई, एक लेवल होता है जिस पे कॉम्पनसेट होती है हमारी landforms. एक्चुअली में आइसोस्टेसी क्या होती है? आइसोस्टेसी होती है कि जो भी हमारे landforms का स्ट्रक्चर है ना, वो आपको उसको एक इक्विलिब्रियम बना करके रखते हैं, ठीक है, वही होता है आपका आइसोस्टेसी, यही इनके कॉन्सेप्ट है। और फिर जोली ने दिया था कि ना लाइन ऑफ कॉम्पनसेशन है ना लेवल ऑफ कॉम्पनसेशन है। यहाँ पे इन्होंने इस कॉन्सेप्ट को और इस कॉन्सेप्ट को मर्ज करके ये बताया था, और बल्कि इस कॉन्सेप्ट को भी, सारे कॉन्सेप्ट्स को इन्होंने मर्ज करके एक चीज़ बताई थी कि यहाँ पे जोन ऑफ कॉम्पनसेशन होता है, मतलब कि रूट्स होते हैं बट एक लेवल के बाद हम और ज़्यादा नीचे नहीं जा सकते हैं, तो वहाँ पर उसके बाद वो एक लेवल ऑफ कॉम्पनसेशन बन जाती है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following is the product of eostatic movement. यहाँ पे क्या पूछा गया है? ईओस्टेटिक मूवमेंट। चलिए आंसर बताइए इसका जल्दी से। यस, ईओस्टेटिक का मतलब ही होता है सी। सी से जितने भी हमारे landforms बनते हैं या सी लेवल की वजह से जितने सी वेव्स की वजह से जो भी landforms बनते हैं उसको हम कहते हैं ईओस्टेटिक। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा raising and lowering of sea level. ठीक है, next question, which one of the following is not associated concept of geosyncline. देखिए जियोसिंक्लाइन भी हमने कवर नहीं किया है। जियोसिंक्लाइन क्या होता है? जियोसिंक्लाइन एक्चुअली में एक ट्रफ होता है जिसकी वजह से जो कि कन्वर्जन प्लेट बाउंड्रीज में मेनली मिलता है, और ये माउंटेन बिल्डिंग, अगर ऐसा कहा जाता है कि ग्लोबल मतलब कि एक डिपोजिशन अगर यहाँ पे पॉसिबल हो और कन्वर्जन बाउंड्री के पास हो तो वहाँ पे माउंटेन बिल्डिंग भी हो सकता है। जियोसिंक्लाइन मेनली एक तरीके से ट्रफ होता है जहाँ पे ये डिपोजिशन होता रहता है। ठीक है, ये हमने क्वेश्चन में कवर किया है बट एज सच पूरा कवर नहीं किया है। यहाँ पे आपको बताना है कि कौन ये जियोसिंक्लाइन का कॉन्सेप्ट किसने दिया था, या सॉरी कौन नहीं एसोसिएटेड है जियोसिंक्लाइन के कॉन्सेप्ट से। यस, इसका आंसर है बी, that is Davis. बाकी और कौन कौन से, ये देखिए आपको हम एक ये दे देते हैं नोट ताकि आपको ये ध्यान रहे कि कौन कौन जियोसिंक्लाइन से के कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है। Hall and Dana, E Hogg, J W Evans, Schucher and Arthur Holmes. और जो जियोसिंक्लाइन की ओरिजिन थियरी है, मतलब कि जो माउंटेन बिल्डिंग थियरी है, वो मेनली है आपकी क्रोबर की, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक, next question, question number 20। According to Wegener's continental drift theory, which sea was lying between Laurentia and Gondwana? आपको लॉरेंशिया और गोंडवाना के बीच वाली सी का नाम बताना है। ठीक है, चलिए आंसर बताइए। I hope ये सबका ही सही होना चाहिए। यस, इसका आंसर होगा सी, that is Tethys सी। ठीक है, टेथिस सी था इन दोनों के बीच में, और इन दोनों का जब लॉरेंशिया और गोंडवाना लैंड को एक साथ में जब थे, मतलब जब दोनों ही लैंड एक साथ में थे, तब भी इसका एक नाम दिया गया था। उस लैंड का क्या नाम था? उस लैंड का नाम था पैंथासाला। ठीक है, तो पैंथासाला एक लैंड का नाम था जो कि जॉइंटेड लैंड थी, और सी जो थी इन दोनों के बीच में वो थी Tethys sea.
चलिए next question, question number 21, which among the following is not related to depositional landforms of glacial topography. यहाँ पे डिपोजिशनल landforms है, देखिए लैंडफॉर्म से कितनी तरीके से किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं वो सभी कुछ हमने कवर करने की कोशिश की है, तो एक बार आप इसको ध्यान से देखिए और आंसर कीजिए। यस, इसका आंसर होगा ए, रोशेस माउंटेन। ये आपका इरोजनल लैंडफॉर्म है, बाकी ये तीनों डिपोजिशनल हैं। ठीक है, मोरेन, ड्रमलिन, केम्स, ये सब आपके डिपोजिशनल landforms है और रोशेस माउंटेन जो है वो इरोजनल है। चलिए next question, question number 22, concept of peneplain is associated with. अब बताना है आपको कि कॉन्सेप्ट ऑफ पैन प्लेन किसने दिया था। ये कॉन्सेप्ट जी हमने पढ़ाया है, इसलिए इसको आप सभी सही आंसर दीजिएगा। ठीक है, और बाकी लोग बाकी भी बताइए कि किसने और कौन सा कॉन्सेप्ट दिया था। पैन प्लेन क्या होता है? एंड में जो हमें जो पूरी आपकी साइकिल होती है उसके बाद एंड में जो लैंडफॉर्म मिलता है उसको हम पैन प्लेन कहते हैं। तो सभी ने एक अलग अलग नाम दिया था, पेंक ने, डेविस ने, स्टॉलर ने, क्रिकमे ने। तो इनके ज़रा नाम आप सभी बताइए, पहले इसका आंसर दीजिए। देखिए पैन प्लेन का कॉन्सेप्ट दिया था क्रिकमे ने, डेविस ने क्या दिया था? पेडी प्लेन दिया था, और पेंक ने क्या दिया था? पेनी प्लेन दिया था। ठीक है, तो ये हमने पढ़ लिया। Next question, question number 323, which one of the following evidence does not support the continental drift theory? Continental drift theory को कौन से इसमें ऐसा एविडेंस है जो कि प्रूफ नहीं करता है या सपोर्ट नहीं करता है? ये हमने कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी जब पढ़ी थी तब इसको देखा था। चलिए आंसर कीजिए जल्दी से आप लोग। ये इसका आंसर होगा थर्मल कॉन्ट्रैक्शन। पेलियोमैग्नेटिज्म हमने पढ़ा था, कैसे मैग्नेटिज्म जो है वो रॉक्स में पाई जाती है और उसकी वजह से हमें ये पता है कि कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट हुआ है। और जो वेगनर ने थियरी दिया था कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट का, तो उन्होंने यही बताया था कि कॉन्टिनेंट्स ड्रिफ्ट क्यों हुए हैं, उसके पीछे क्या रीजन है, वो है टाइडल फोर्स। और ओशन फ्लोर स्प्रेडिंग एक प्रूफ देता है कि कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट हुआ है। तो इसका आंसर हो जाएगा thermal contraction. Next question, question number 24, who use prima Rumpf and end Rumpf words in geomorphology? ये हमने जब साइकिल पढ़ा था, साइकिल ऑफ इरोजन, तब हमने पढ़ा है इसको कि ये कॉन्सेप्ट्स किसने दिए थे। ठीक है, चलिए आंसर दीजिए जल्दी से।
इसका आंसर है पेंक। पेंक ने ही कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट दिए थे जो थोड़े अलग थे। प्राइमर रूम्स क्या होता है, एंड रूम्स क्या होता है, जहाँ से साइकिल स्टार्ट होती है, प्राइमरी landforms उसको हम प्राइमर रूम्स कहते हैं। एंड रूम्स जहाँ पे साइकिल ख़त्म होती है, जिसको कि हम पेडी प्लेन बोलते हैं या पेनी प्लेन बोलते हैं या फिर पैन प्लेन बोलते हैं, उसको हम कहते हैं एंड रूम्स, जहाँ पे साइकिल हमारी एंड होती है। ठीक है, चलिए next question, question number 25। Which one of the following is not related to the erosional landforms of arid topography? Arid topography means जो कि विंड से बनती है। इसमें से बताना है आपको इरोजनल नहीं है, जो कि मतलब डिपोजिशनल है। पढ़ा है वैसे अभी हमने पीछे ही पढ़ा है एक क्वेश्चन में इसका। चलिए जल्दी से आंसर दीजिए इसका। इसका आंसर होगा बारखन्स। बारखन्स क्या होते हैं? ये सैंड ड्यून्स होते हैं। ठीक है, बारखन्स सैंड ड्यून्स होते हैं और सैंड ड्यून्स डिपोजिशनल landforms होते हैं ऑफ एरिड टोपोग्राफी। ठीक है, next question, question number 26, which one of the following is not correctly match? ये आपको बताना है इसमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। ये कुछ theories हैं और उनके प्रोपाउंडर्स हैं। वैसे तो आप लोग इसको अच्छे से आराम से कर सकते हैं। इसका आंसर है सी, glacial control theory Penck की नहीं थी, ये डेविस की थी। ठीक है, मेनली देखिए सब्सिडेंस थ्योरी एंड आपकी stationary wave theory, glacial control theory, ये सारी theories आपकी ओरिजिन ऑफ कोरल रीफ को बताते हैं। ठीक है, glacial कंट्रोल थियोरी डेविस ने दिया था, गैसियस हाइपोथेसिस थ्योरी ये आपकी कांत ने दिया था। तो इस तरीके से ये आंसर हो जाएगा आपका सी, that is Penck नहीं थे, ये डेविस का थियोरी था। Next question, which one of the following plate boundaries is found between Indian plate and Eurasian plate in Himalayas mountain? बताइए, ocean continent conversion boundary, diversion boundary, transform boundary, continent continent diversion boundary, conversion boundary.
ये तो आंसर सबको आना चाहिए क्योंकि सबने बहुत पहले से पढ़ा है हिमालयाज का फॉर्मेशन। इसका आंसर होगा कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट कन्वर्जन बाउंड्री, जो हमने पढ़ा है यूरेशियन प्लेट और आपकी जो नीचे से आई थी जो आपकी इंडो ऑस्ट्रल प्लेट है, वो दोनों का उसका कन्वर्जन की वजह से हिमालयाज का फॉर्मेशन हुआ था। ठीक है, चलिए next question, which of the following is not a type of exogenic process. Exogenic process का मतलब है जो ऊपर से हमारे, एक होता है एंडोजेनिक, एक होता है एक्सोजेनिक। एंडोजेनिक होता है जो हमारे अर्थ के अंदर से काम कर रहा है और एक्सोजेनिक होता है जो अर्थ के ऊपर से काम कर रहा हो। तो इसमें से बताना आपका कौन सा एक्सोजेनिक नहीं है, मतलब कि वो एंडोजेनिक होगा। weathering, erosion, deposition और डायस्ट्रोफिज्म। इसका आंसर हो जाएगा डी, that is diastrophism. ये जो हमने forces पढ़ाया था आपको, तो हमने बताया था कि कौन से एक्सोजेनिक forces हैं, कौन से endogenic forces हैं। एक बार उसका रिवीजन कर लेते हैं। देखिए ये forces हैं endogenic forces, exogenic forces. Endogenic में आपके दो टाइप के होते हैं, slow that is diastrophism, then sudden. Diastrophism में हमने टेक्टोनिक, आइसोस्टेटिक एंड यूस्टेटिक पढ़ा था। ठीक है, देखिए हमने कवर किया है एक एक चीज़, इसलिए आपको सारी वीडियोस को एक एक बार रिविजन करते रहना है। ठीक है, नेक्स्ट सडन में आता है आपका वोल्केनिक एंड अर्थक्वेक, क्योंकि ये एकदम से आते हैं ना, इसलिए इसको सडन forces कहते हैं। और ये सारा का सारा आपका होता है एंडोजेनिक। एक्सोजेनिक में आपका इरोजनल, डिपोजिशनल एंड जो ये था ना आपका weathering, पहले weathering होगी, फिर इरोजन होगा, फिर डिपोजिशन होगा, और ये तीनों ही इन सारे में होगा, मतलब ये सारे एजेंट्स हैं आपके, और इन सारे एजेंट्स से जो जो landforms बनते हैं वो भी हमने पढ़ रखे हैं, fluvial, wind, glacial, waves, then karst. ठीक, चलिए next question, the direction of horizontal line on an incline rock strata, इसको हम क्या कहते हैं? जो हमने कुछ ही दिन पहले ही अभी एक क्वेश्चन की सीरीज पढ़ाई थी, उसमें ये बताया है और बहुत अच्छे से बताया है। चलिए आंसर कीजिए इसको। इसका आंसर होगा स्ट्राइक। एक बार आप वो वीडियो भी ज़रूर देखिए कि इसको कैसे हमने स्ट्राइक और डिप एंगल को कैसे बताया है कि जहाँ पे आपका डिप एंगल होगा उसका जो हॉरिजॉन्टल लाइन, यानी कि जो जिस लाइन से आपके के एंगल को हम मेजर करते हैं उसको हम स्ट्राइक कहते हैं। ठीक है, तो वो जो हॉरिजॉन्टल लाइन होती है उसको हम स्ट्राइक कहते हैं, और एंगल जो होता है वो डिप होता है। सिंकलाइन, एंटीक्लाइन, जो ये आपके फोल्ड्स होते हैं इसको क्या बोलते हैं? इनमें से एक होता है सिंकलाइन, ये वाले को सिंकलाइन बोलते हैं, इसको हम एंटीक्लाइन बोलते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका dip strike, syncline and anticline. Next question, ये आपका मैचिंग करना है आपको endogenic forces मतलब forces और आपका जो फॉर्मेशन है उसको। चलिए जल्दी से कीजिए इसको। मैचिंग में अगर आपको दो भी ऑप्शन आते हैं ना तो हो जाएगा, इसलिए बहुत ज़्यादा परेशान होने वाली बात नहीं है। चलिए मैच कर लेते हैं हम लोग। सबसे पहले endogenic forces, endogenic forces से हमारे माउंटेन्स बनते हैं और माउंटेन्स बनने को हम क्या बोलते हैं, ओरोजेनेसिस। तो ये हो जाएगा आपका फोर्थ। जियोसिंक्लाइन, जियोसिंक्लाइन आपका है मेडिटेरेनियन सी, ठीक है। weathering होता है आपका एक्सफोलिएशन। एक्सफोलिएशन का क्या मतलब होता है कि एक पूरी लेयर ही हट जाए। जैसे कि अनियन का हम लोग ऊपर वाला पील हटाते हैं ना, उसको ही हम एक्सफोलिएशन कहते हैं। तो एक अगर लेयर पूरी की पूरी एक साथ हट जाए तो उसको हम एक्सफोलिएशन कहते हैं, ठीक है। और कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट में हमने लॉरेंशिया के बारे में पढ़ा है, मतलब ये इससे रिलेटेड है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, सी, ठीक। चलिए next question, question number 31, Sunda peninsula was submerged in the Pacific Ocean due to. Sunda trench हमने पढ़ा था जब हमने कवर किया था ओशन बॉटम रिलीफ। ये कहाँ पे है, पैसिफिक ओशन में भी है और इंडियन ओशन में भी है। ये एक पेनिनसुला है जो कि सबमर्ज हो गया। क्यों हो गया? Constructive activity of plates, destructive activity of plate, subduction of plate into ocean और सी फ्लोर स्प्रेडिंग, किसकी वजह से हुआ? चलिए आंसर कीजिए। इसका आंसर होगा सी, सबडक्शन की वजह से हुआ था। जैसा कि हमने बताया था कि एक प्लेट अगर दूसरी प्लेट के नीचे जाती है तब उसको हम सबडक्शन बोलते हैं, ठीक है। अगर एक प्लेट दूसरी प्लेट के नीचे जाती है तब उसको हम सबडक्शन बोलते हैं। और यही हुआ है सुंडा पेनिनसुला के साथ में कि वो सबडक्शन मतलब वो प्लेट जो है वो दूसरी प्लेट के नीचे चली गई है, इसीलिए वहाँ पे सबडक्शन हो गया और एक पेनिनसुला हमारा सबमर्ज हो गया पैसिफिक ओशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32, मैच करना है इसको आपको। Palaeontological evidences, biological evidences, jigsaw fit, land bridges. ये आपको पहले पता होना चाहिए ये सारे किससे रिलेटेड है। ये सारा कुछ continental drift theory से रिलेटेड है, ठीक है। कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट theory से रिलेटेड है। ये सारे एविडेंसेस दिए थे कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट theory में कि कौन से एविडेंसेस कौन से हैं, ठीक है। लिस्ट है आपकी। Coast line of South America and Africa, Glossopteris Lystrosaurus fossil and marsupials. चलिए आंसर बताइए। देखिए मैचिंग करने का ना सबसे इजी तरीका होता है कि जो आपको आता है सबसे पहले उसको मैच कीजिए, ठीक है, फिर उसके बाद धीरे धीरे करके हो जाएगा मैचिंग। तो देखिए चलिए हम स्टार्ट करते हैं। जिग्सॉ फिट, ये था हमारा coast of South America and Africa. अभी भी आप देखेंगे तो वो एक तरीके से फिट हो जाएगा दोनों, अगर हम पास में लाएंगे दोनों को या कट करके आप देख लीजिए दोनों ही landforms, दोनों ही आपके कॉन्टिनेंट्स के मैप को अगर कट करके आप फिट करना चाहेंगे तो वो फिट हो जाएंगे एक दूसरे में, ठीक है। फिर हमने पढ़ा था बायोलॉजिकल एविडेंसेस कौन से थे, ये था आपका ये ग्लोसेप्टेरिस, ये भी एक फॉसिल थे, ठीक है। नेक्स्ट था आपका पेलियंटोलॉजिकल एविडेंसेस, ये आपका था ये फॉसिल, और फिर लैंड ब्रिजेस थे मार्सुपियल्स, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा इस तरीके से, सी, सॉरी सी होगा आंसर 32 का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33, ये रीजन असर्शन है। There is a close, close relationship between volcanoes and plate boundaries. About 80% of the world's volcanoes are associated with convergent plate boundaries. वैसे यही क्वेश्चन हमने पीछे भी किया है, वहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ था, तो इसका आंसर भी सेम होगा। चलिए आंसर कीजिए। यस, इसका आंसर ए होगा, ठीक है। इसका एक्सप्लेनेशन हमने बता दिया पीछे ही, आप देख लीजिए एक बार और। नेक्स्ट है knick point. Knick points are associated with river rejuvenation, glacial erosion, aeolian deposits, karst topography. ये किससे रिलेटेड है निक पॉइंट्स? पहले आप आंसर बताइए फिर हम इसको एक्सप्लेन करते हैं। यस, इसका आंसर होगा रिवर रिजुवेनेशन। इसका क्या मतलब होता है कि अगर एक रिवर ऐसे चल रही है, ठीक है, बट उसका इतना ज़्यादा डिपोजिशन होता जा रहा है कि वो रिवर्स में पानी ख़त्म हो रहा है या उसका फ्लो जो है वो कम हो गया है, बट कहीं पे ऐसा हुआ कि कहीं और से दूसरी रिवर आकर के मिल गई या फिर किसी वजह से रिवर का फ्लो बढ़ गया, तो उस पॉइंट को हम कहते हैं निक पॉइंट, ठीक है। मतलब कि आगे जो फ्लो है ना वो बढ़ जाएगा और रिवर जो है वो फिर से एक नई एनर्जी उसमें आ जाएगी, और इसी पॉइंट को जहाँ से रिवर्स में एनर्जी बढ़ जाती है उसी को हम कहते हैं निक पॉइंट, ठीक है। तो इसलिए ये रिलेटेड है आपका रिवर रिजुविनेशन से।
ठीक, चलिए next question, that is the question, last question. As per the theory of plate tectonics, which of the following is a super continent? कौन सा सुपर कॉन्टिनेंट था अकॉर्डिंग टू प्लेट टेक्टोनिक्स या है? यस, इसका आंसर है यूरेशिया। यूरेशिया है आपका प्लेट टेक्टोनिक्स के अकॉर्डिंग सुपर कॉन्टिनेंट, because ये एशिया और यूरोप इनको मिला करके बनता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका आज का टेस्ट। I hope ये आपको अच्छा लगा हो। इसमें हमने बहुत सारा कुछ नया भी सीखा, नया भी पढ़ा जो हमने नहीं पढ़ा था, और बहुत सारा कुछ मतलब प्रोडक्टिव है और साथ में आपका रिवीजन होता रहेगा अगर आप टेस्ट देते रहेंगे तो। ठीक है, तो नेक्स्ट टेस्ट जो होगा वो हमारा नेक्स्ट संडे होगा, सेम टाइम, और इसमें हमारा जो सिलेबस है वो जियोग्राफिकल थॉट्स है। ठीक है, थॉट्स से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होंगे वो हम बनाने की कोशिश करेंगे और उसको हम नेक्स्ट संडे पे आपको टेस्ट लेंगे। ठीक है, तो all the best for your next test and आप पढ़ाई करते रहिए, रिविजन देते रहिए, टेस्ट देते रहिए और साथ में जो और वीडियोज़ हैं उनको भी देखते रहिए। साथ में अपना भी आप भी नोट्स भी बनाते रहिए ताकि आपको ध्यान रहे कि आपने कहाँ पे क्या पढ़ा है। ठीक है, because सिर्फ वीडियोज़ से नहीं होता है, आपको बुक्स तो पढ़नी ही पड़ेगी। चलिए ठीक है, thank you so much. और जो इसका PDF है वो हम टेलीग्राम चैनल पे दे देंगे और एक ग्रुप भी है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। दोनों का लिंक हम इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। आप सारा का सारा मटेरियल अपने पास ज़रूर रखिए क्योंकि लास्ट टाइम पे रिवीजन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। ठीक है, तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you so much.